हाय फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स, आज जानेंगे हम हमारे 70,000 इंडियन रुपीस के ivf package के बारे में। इसे हम लो cost ivf package भी बोलते हैं और आज के वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि ये पैकेज किन के लिए है और इसका सक्सेस रेट लगभग क्या होगा, तो एंड तक ज़रूर देखिए। 70,000 इंडियन रुपीस का ivf package हमारे hospital ने बनाया है खास के उन लोगों के लिए जिनको हमने, अ, लो एज पे यानी कि कम एज पे डायग्नोस किया है और उन्हें ivf की ज़रूरत है। ये वो पेशेंट्स हैं जो छोटा-छोटा ट्रीटमेंट ऑलरेडी कर चुके हैं, जैसे कि IUI और टाइम्ड इंटरकोर्स बहुत बार कर चुके हैं, पर उन्हें सक्सेस नहीं मिल रहा है, मेनली because उनको ivf की ज़रूरत है। ये उन लोगों के लिए भी है जिनके अंडों के प्रोडक्शन में कोई प्रॉब्लम आता है या स्पर्म के मोटिलिटी में वगैरह कोई प्रॉब्लम आती है, ट्यूब में प्रॉब्लम आती है या छोटी-छोटी चीज़ों की वजह से वो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। इन्हें अगर ivf की ज़रूरत है और मेनली cost की वजह से ये लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो उन लोगों के लिए ये ivf package है। तो नॉर्मली एक, अ, आइडियल पेशेंट ये लो cost ivf package के लिए कैसे रहता है, उसकी प्रोफाइल जानना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मली वुमन की एज बिटवीन 25 एंड 35 इयर्स होनी चाहिए। 25 से भी कम रह सकती है, डेफिनेटली 21 एज के ऊपर, अ, I would say between 21 to 35 as के अंदर रहना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है कि पेशेंट ना तो बहुत मोटी रहनी चाहिए, ना तो बहुत, अ, हैवी, हैवी रहनी चाहिए, हाइट में बहुत ज़्यादा हाइट नहीं रहनी चाहिए। ये सब, अ, क्राइटेरिया किस लिए बनाए गए हैं? क्योंकि ये एक फिक्स डोज package है। ये इसमें जो ivf का डोज डलता है वो फिक्स्ड रहता है, क्योंकि cost को कम रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये फिक्स डोज उनमें काम करता है जिन जो प्रोफाइल को फिट करते हैं। ivf के लिए, अ, पॉलीसिस्टिक ओवरीज वाले पेशेंट हम ऐसे वाले, अ, लो cost ivf में नहीं ले सकते हैं because of certain restrictions in, uh, scientific, uh, यानी कि साइंटिफिक रीजंस की वजह से हम उनको नहीं ले पा सकते हैं। तो definitely polycystic ovaries is a strict no. Age over 35 या low amh के केसेस जिनमें अंडे कमज़ोर होते हैं या कमज़ोर अंडे मिलने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं, उनमें हम लो cost ivf नहीं कर सकते हैं और हमें उनके लिए स्पेशली हाई cost ivf यानी कि हाई क्वालिटी ivf को जाना बहुत ज़रूरी है।
साथ ही साथ मेल फैक्टर इनफर्टिलिटी के बारे में जानना भी ज़रूरी है. अगर बहुत ही छोटा प्रॉब्लम है मोटिलिटी या मॉर्फोलॉजी में तो लो कॉस्ट आईवीएफ कर सकते हैं या डायरेक्टली डोनर स्पर्म के लिए पेशेंट को आगे जाना पड़ेगा. अगर इस पेशेंट को बहुत सारे स्पर्म में प्रॉब्लम है, यानी कि काउंट बिल्कुल कम है या मोटिलिटी बहुत ही बैड है, तो डेफिनेटली या तो पेशेंट के हस्बैंड को डोनर स्पर्म के लिए आगे जाना पड़ेगा या तो ये लो कॉस्ट आईवीएफ हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लो कॉस्ट आईवीएफ में कन्वेंशनल आईवीएफ होता है और इक्सी नहीं होता है, क्योंकि इक्सी के एडिशनल कॉस्ट बढ़ जाते हैं. इसमें स्टोरेज वगैरह के चार्जेस एडिशनल रहते हैं. तो I hope आपको एक बेसिक आइडिया आया रहेगा कि ये आईवीएफ का पैकेज कैसे होता है. अभी अगर आपको इस पैकेज के लिए आगे बढ़ना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? हमारे हॉस्पिटल्स जो भी हैं goa में हैं, goa छोड़ के बाहर आज तक तो हॉस्पिटल्स हमने नहीं बनाए हैं, तो आपको goa आना पड़ता है. हम ऑनलाइन या ईमेल के द्वारा ये सब ट्रीटमेंट्स नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है. थोड़ा बहुत डिस्कशन करना ठीक है फ़ोन पे या व्हाट्सएप पे, पर ट्रीटमेंट व्हाट्सएप के द्वारा करना गलत है और इसमें उतना फ़ायदा भी नहीं होगा आपको. अगर आप आईवीएफ के लिए या कोई भी ट्रीटमेंट के लिए आगे जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली फ़ोन के द्वारा तो ट्रीटमेंट नहीं दे सकते, आपको डायरेक्टली फिजिकली goa आना पड़ेगा. तो सोचो कि अगर आपको अक्टूबर महीने में ट्रीटमेंट करना है तो आपको सितंबर महीने में एक बार असेसमेंट के लिए आना ज़रूरी रहता है. असेसमेंट के टाइम पे आपका बेसिक चेकअप होगा, आपका डिस्कशन होगा चेकअप के बाद, और हमें ये पता चलेगा कि ये low cost IVF package आपके लिए सही है या नहीं. आपका कंप्लीट काउंसलिंग किया जाएगा, जहाँ पे आपका इंडिविजुअल यानी कि हर पेशेंट में अलग अलग कभी कभी आईवीएफ करना पड़ता है, जैसे कि डोज अलग रहते हैं, बीमारियां अलग रहती हैं, तो उनकी वजह से क्या आपके आईवीएफ सक्सेस में कोई प्रॉब्लम आएगा, हाँ या नहीं, इसके बारे में असेसमेंट साइकिल में पता चलता है. उसके बाद आपके पीरियड्स आते हैं और पीरियड्स के बाद आपका आईवीएफ स्टार्ट होता है. कभी कभार पता चलता है कि असेसमेंट साइकिल के बाद आपको थोड़ा बहुत प्री ट्रीटमेंट देना ज़रूरी है. प्री ट्रीटमेंट के cost low cost IVF package में नहीं रहते हैं और ये एडिशनल ट्रीटमेंट्स रहते हैं. ये उन लोगों के लिए हैं जिनको थोड़े टैबलेट्स या थोड़े इंजेक्शन से थोड़ा बहुत उनकी फर्टिलिटी में फ़र्क पड़ता है, फर्टिलिटी बढ़ जाती है और उनको कोई भी ivf treatment में फ़ायदा थोड़ा एक्स्ट्रा होता है। इसको हम प्री ट्रीटमेंट बोलते हैं। प्री ट्रीटमेंट सबके लिए नहीं होता, थोड़े पेशेंट्स को बेनिफिट देता है तो बस उन्हीं के लिए होता है। तो प्री ट्रीटमेंट के लिए आपको प्री ट्रीटमेंट असेसमेंट साइकिल में आना होता है। उसके बाद in case necessary pre treatment will be given और उसके बाद पीरियड आता है लेडीज़ को और पीरियड के ठीक दूसरे या तीसरे दिन पे आपका ivf start होता है। तो जैसे मैंने मेरे 16 इंजेक्शन ivf cycle के बारे में इंफॉर्मेशन दी है, कम से कम 16 इंजेक्शन या उससे भी थोड़े कम, शायद 14 से 16 इंजेक्शन आपको लग सकते हैं ivf के दौरान, जिसके बाद आपके अंडे कम्प्लीटली मैच्योर होते हैं और उसके बाद हम ivf उसमें कर सकते हैं। ivf, low cost ivf में कितना सक्सेस आता है? Well, it depends on patient to patient. अगर आपके अंडे थोड़े बहुत स्ट्रांग हैं तो up to 40 to 50% आप सक्सेस रेट एक साइकिल में ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर आपके अंडे थोड़े बहुत वीक हैं तो अप टू 30% आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। होप आज का वीडियो आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशनल लगा। कोई भी कमेंट्स हैं तो ज़रूर पूछिए। डेफिनेटली कोई भी असेसमेंट के लिए करेक्ट रहता है कि पेशेंट डायरेक्टली आके डॉक्टर को फिजिकली मिले। हमारा एड्रेस हम डिस्क्रिप्शन में डालते हैं, आप ज़रूर अपॉइंटमेंट लेके आइए। Thank you very much. In case of any additional questions do ask in the comment section below. Do like and subscribe. Thank you.